How to handle bad and good situations and conditions in business and life. Business की ज्यादातर बात है, how to handle situations. देखो, जब परिस्थिति नॉर्मल चलती है हम लोग ठीक ठाक है, जब परिस्थिति बिगड़ती है तब हम अनस्टेबल हो जाते हैं। लेकिन एक बात तो नक्की निश्चय तय करनी है कि हमें अपने जीवन में कोई भी संजोग में कोई भी परिस्थिति में स्थिरता तो बनाए रखनी चाहिए, क्योंकि number one point is not all days are equal. Yes और no? We accept it और not? Raise your hands if you accept that not all days are equal. We all. हर दिन एक जैसे नहीं होते। कोई दिन कमाई का होता है, कोई दिन लॉसेस के होते हैं, कोई दिन अपनी जीत होती है, कोई दिन अपनी हार होती है। First of all, you have to accept that all days in life are not equal. God did not sign an MOU with me when I was born upon this earth कि बेटा तेरे सभी काम अच्छे होंगे। तो पहली बात, अगर हम ये एक्सेप्ट कर लें कि हर बात में हमारी जीत नहीं होती है, हम हार भी सकते हैं, तो आपको स्टेबिलिटी बहुत आएगी। The first and the foremost thing in life for stability is acceptance of the happenings of your life. आप एक्सेप्ट कर लेंगे तो आपका स्ट्रेस लेवल 80% डाउन हो सकता है। आप एक्सेप्ट नहीं करते हो इसलिए स्ट्रेस लेवल बढ़ जाता है। Why did this happen to me? ये क्यों हुआ? मैंने अपना एफर्ट लगा दिया था, मैंने इतना टाइम दिया था इस प्रोजेक्ट के पीछे, इस क्लाइंट को समझाने के लिए मैंने इतना टाइम दिया, इतने रिसोर्सेज यूज कर दिए, फिर भी ये successful नहीं निकला बाहर। क्यों नहीं निकला होगा? तो मनुष्य का कर्तव्य इतना ही है। श्रीमद् भगवत गीता में भगवान श्री कृष्ण ने बताया, कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन। He tells Arjun, Arjun, your job is to perform your duty well to the best of the resources that you have. Rest, God says, I will decide the results. भगवान ने बहुत स्पष्ट किया है कि आप सब मनुष्य अपना अपना प्रयत्न कर लेना, अपना पुरुषार्थ लगा देना, जो भी आपके पास एकेडमिक्स है, टैलेंट्स है, एक्सपीरियंस है, रिसोर्सेज है, वो सभी कुछ आप लगा देना। Results, Lord Krishna says, I decide. ये भगवान ने बहुत स्पष्ट कहा है। हम चिंतित क्यों हो जाते हैं, स्ट्रेस में क्यों आ जाते हैं? क्योंकि हम रिजल्ट्स की बहुत चिंता करते हैं कि ये ही रिजल्ट आना चाहिए, क्योंकि मैंने प्रयत्न किया है, मैंने रिसोर्सेज डाले हैं, मैंने अपनी बुद्धि से प्लानिंग किया था।
लेकिन ये सभी होने के बावजूद भी भगवान ने ये प्लान किया था कि आपको इस प्रोजेक्ट में success नहीं देना है। तो क्या कर लेंगे आप? कुछ नहीं कर सकते। उसका मतलब ये नहीं है कि प्रयत्न ना करना। पुरुष प्रयत्न करना वो मनुष्य का कर्तव्य है। परिणाम कम मिले, ज्यादा मिले, न भी मिले, लेकिन प्रयत्न करते रहना, पुरुषार्थ करते रहना वो मनुष्य का कर्तव्य है। सभी महापुरुषों के जीवन में आप देखें, I have read more than 400 biographies and autobiographies in my life, from Nelson Mandela to Gandhi to Washington to Churchill to Abraham Lincoln to Sachin Tendulkar to Pramukh Swami Maharaj, everybody. इन सभी के जीवन में ये एलिमेंट था कि सुबह से उठ के शाम तक पुरुष प्रयत्न करते रहना। लेकिन ये समझदारी रखनी बहुत जरूरी है कि मैं प्रयत्न कर लूंगा, शाम को जो परिणाम मुझे मिले मैं स्वीकार कर लूंगा। ये how to handle bad and good situations in life के लिए सबसे बड़ी समझदारी है।
BITV Channel पर आपका स्वागत है। BITV YouTube channel पर सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाएं।